सी बीच बड़ी खबर देश भर में करोना वारिस से मरने वालों की संख्या 1694 पहुच गई है जिसमें पिछले 24 खंटे में 126 मौते हुई है जबकि अब तक पूरे देश में 49,390 करोना के मरीज हो चुके हैं वही 14,183 मरीज जो है वो ठीक भी हुए है और स्वास्तो कर अपन पहले हुए अब तक के सबसे ज़्यादा हागड़े आए तक आज तोड़ी से कमी आई है और मौत के मामलों भी तोड़ी सकमी आई भी है अलाकि स्वास्तमात्राली की तरफ सी यह कहना था कि कि पश्चिव मंगाल की तरफ से हांक्ड़े नहीं शेयर के एक दिन में आचानक मामले मामलों में बहुतरी हुए लेकिन 2958 नए केस आये हैं यह भी कम मामले रहे हैं लगभग यह 3000 के आज पास पहुंच चुके हैं नए मामले हर रोज यह केस बढ़ रहे हैं और पिछले एक हपते से यह देखने को मिलना है कि 2000 से जादा हर रोज 24 घंटे में मामले दर्ज हैं तो फिलहाल लॉक्डाउन अला कि सरकार ने बढ़ाया है उसके साथ में धील जरूर दी है यह भी देखने को मिला है कि बहुत लोग इसका पाइदा भी उठा रहे हैं लेकिन सरकार यही बार-बार अपील कर रही है कि सोचल डिस्टेंसिंग और सरकार की जो दिशा में उनका पालं करना इसमें बहुत ज़्यादा जरूरी है बिलकुल लेकिन रवी पश्च्रम बंगाल से जो तस्वीरे हमने देखी थी वो भी बेहत खतरनाक थी फिलहाल इस थी वहां पर क्या पश्चिम बंगाल के जैसे का मैंने वहीं खेहा कि वहां के जो आंकडे थे वो श्यर नहीं किया जा रहे थे कि इंदर सरकारी के तरब से आंकडों के शेर करने में आना कानी काफी की जा रही थी एक माई के बाद जो हमारे सुटर बचाते हैं कि वो आंकडे नहीं दूगे अचानक दो दिन में जो आंकडे दिये गए उसके वज़ए से अचानक उद में बढ़ा और पूरे देश में बहुत का आंकडा बढ़कर एक सो पंचान वे हो गया चोविस घंटे में तो पश्चिम मंगाल के भी इस सिती काफी खराब है लेकिन जो सब से जादा है कि लेकी ये जो से अउ बहुत के रचानक आंकडा ये पार शल